एक और जहां लोगों को डेंगू, मलेरिया जैसी बीमारियों के सामने रक्षा के लिए दमन प्रशासन हर साल करोड़ों रुपए की लागत से नए नए रथ समग्र दमन में घुमाकर कई सारे जन जागृति के कार्यक्रम आयोजित करती है। तो दूसरी ओर मोटी दमन के पुलिस थाने के सामने ही आए एक भूगर्भ शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में दो फीट से ज़्यादा पानी भरा हुआ दिखाई दे रहा है, जिसको हटाने वाला कोई भी नहीं है। मोटी दमन के पुलिस थाने के जस्ट सामने ही आए और आधा अधूरा बनाकर छोड़ दिए गए इस शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में जमा हुए पानी में छोटी मछलियां भी तैर रही है। इस गंदे पानी में मच्छरों को देख ऐसा लगता है कि जैसे अन्य क्षेत्रों में लोग मधुमेह के उछेर केंद्र खोलते हो, वैसे दमन स्वास्थ्य विभाग ने मच्छर उछेर केंद्र खोल दिया हो, जो कि शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में ये पानी कहाँ से और किस तरीके से आता है उसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। ऊपर से ये कॉम्प्लेक्स जहां आया हुआ है वो क्षेत्र दमन नगर पालिका का वार्ड नंबर एक गिना जाता है। यहाँ से चुने गए काउंसिलर फिलहाल डीएमसी के प्रमुख पद को शोभायमान कर रहे हैं, पर शायद डीएमसी प्रमुख को भी अपने क्षेत्र में क्या हो रहा है उसके बारे में कुछ भी जानकारी न होने का लग रहा है। एक और लोग कोरोना महामारी के सामने लड़ रहे हैं तो दूसरी ओर लोगों को मलेरिया, डेंगू जैसी बीमारियों के सामने भी लड़ाई लड़नी पड़ रही है। तो अब नींद में सोई दमन के स्वास्थ्य विभाग को उठकर कॉम्प्लेक्स के अंदर बीमारी पैदा करने वाले गंदे पानी का निकाल किया जाए और कॉम्प्लेक्स के मालिक के सामने सख्त कार्यवाही करे, ऐसी मांग वार्ड नंबर एक के रहीसों द्वारा व्यक्त की गई है।